दोस्तों फिलहाल जवान ने इतने टिकेट बुकिंग है कि सारे रिकॉर्ड बरबाद हो गए तो आपकी जानकारी के लिए बता दे कि जवान 9,60,000 से ज्यादा टिकेट बेच चुकी है वही इसका 26 करोर के आसपास कलेक्शन हो चुका है दोस्तों वही बात करे साउथ में जवान के कितने टिकेट बिक चुके हैं तो तमिल और तेलुगु से जवान 1,00,000 टिकेट साउथ में टिकेट साउथ वही दोस्तों 26 करोड अभी 6 सितंबर तक जवान की कलेक्शन हो चुकी है जो की बॉलिवुड और साउथ में अभी तक सबसे ज्यादा है दोस्तों जिस तरह से पठान ने बॉलिवुड को जिन्दा किया था वैसे ही जवान फिर से इतिहास रचने वाली है फिल्मी एक्सपर्ट्स ने जवान को मास एक्शन फिल्मों का बाप बताया है अभी तक जितनी भी फिल्में रिलीज हुई सबसे खतरनाक मास एक्शन फिल्म है की है? दोस्तों आप अंदाजा लगा सकते हैं कि पठान का रिकॉर्ड अब खतरे में है क्योंकि जवान पठान का भी हजार करोर का रिकॉर्ड तोर देगी ओवर्सीज यानि अमेरिका और दुबई में जवान ने हिस्ट्री बना डाली है पठान के बाद अब जवान से फिर किंग खान बड़ा धमाका कर रही है के एक्षन तो खतरनाक है क्योंकि हॉलिवुड से एक्षन करने वाली टीम को लिया गया है जवान पूरे दो साल में बनकर तयार हुई है वही फिल्म को साउथ में भी अच्छी उपनिंग मिलती नजर आ रही है बलकि विदेशों में भी जवान का काफी ज्यादा हाइप क्रेज है और वहाँ पर भी टिकेट बुकिंग जवान में किंग खान हॉलिवुड लेवल के एक्षन करते नजर आने वाले है फिल्म का क्रेज के हिसा से ये इस साल की सबसे बड़ी फिल्म होने वाली है दोस्तों जवान में हमें नयंतारा शाहरुखान के अलावा विजय से तुक्ती और सुनील ग्रोवर जैसे बहतरीन एक्टर देखने को मिल रहे है फिल्म का बजट भी काफी ज्यादा है और डायरेक्टर भी बहुत बड़े मास एक्शन के एक्सपर्ट है दोस्तों पठान ने लगभग हजार करोड का कलेक्शन किया था जिसमें 500 करोड हिंदी लैंवेज में कमाये थे लेकिन अब जवान को लेकर शाहरुखान के फैंस 2000 करोड कमाने की उम्मीद कर रहे हैं आप लोग कमेंट्स में जरूर बताना जवान कितना कलेक्शन करेगी